नमस्कार दोस्तों, ARTIC STUDIO में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे, मैंने जो एक परफॉर्मेंस बनाया हुआ है XPS 10 और XPS 30 keyboard के लिए, उसमें मैंने एस एफ एक्स को जो साउंड रहते हैं, जो हम पेन ड्राइव में डाल के लूप्स पैड या फिर फ्रेश पैड में प्ले करते हैं, उसको मैंने बैकअप के अंदर डाला हुआ है ताकि हम विदाउट पेन ड्राइव बिना कोई दिक्कत के आराम से की के माध्यम से उस एस एफ एक्स को प्ले कर सके। तो यहाँ पे मैंने कोई ट्यूटोरियल वीडियो नहीं बनाया है, बस आपको एक इन्फॉर्मेशन जो वीडियो रहता है उसके अकॉर्डिंग बनाया है ताकि आप लोगों को जानकारी मिले। तो इसलिए मैंने ये ट्यूटोरियल वीडियो नहीं बनाया है ताकि ये बहुत लंबा ना हो जाए। यदि आप लोगों की रिक्वेस्ट हो और डिमांड हो इसके ऊपर एक ट्यूटोरियल वीडियो लाया जाए तो मैं बिल्कुल लाऊंगा। और वीडियो में जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप लोगों को अपना कोई भी काम करवाना हो कीबोर्ड के रिलेटेड, एस एफ एक्स ऐड करना हो ऐसे अपने कीबोर्ड के या फिर बैकअप के अंदर, या फिर टोन मिक्स करना हो, मर्ज करना हो, BACK UP MIX करना हो या फिर मर्ज करना हो, तो हमें बिल्कुल संपर्क करें। नीचे नंबर दिया गया है, नंबर के माध्यम से हमें व्हाट्सएप पे संपर्क करें, आपकी काम होगा। तो चलिए अब हम सुनते हैं एस एफ एक्स को जो साउंड है वो कैसे साउंड कर रहा है, और देन फिर हम सुनेंगे कीबोर्ड के अंदर भी कैसे साउंड कर रहा है। तो ये मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गया हूँ और वो फोल्डर पे जाएंगे जहाँ पे मैंने सारे एस एफ एक्स को रखे हैं, और बारी-बारी से सबको हम एक बारी प्ले कर लेंगे ताकि आप लोगों को एक नॉलेज हो जाए कि एस एफ एक्स ओरिजिनल में कैसे साउंड आ रहा है और कीबोर्ड के अंदर डालने के बाद कैसे साउंड आ रहा है।
तो ये था sound एस एफ एक्स का एक डेमो। ये सारे जो आपने sound सुने ये रॉ sound है, एक्सटर्नल स्पीकर के थ्रू ये रिकॉर्ड है। तो अब चलिए चलते हैं KEYBORD की तरफ। XPS 30 में मैंने 8 की में एक एस एफ एक्स रखा है। XPS 10 में दो की में एक एस एफ एक्स को रखा है, क्योंकि जिनका ये BACK UP है उन्होंने बोला था कि राइट हैंड साइड पे उनको फैंटासिया चाहिए ताकि वो एक साइड से एस एफ एक्स प्ले कर सकें और दूसरे साइड से फैंटेसी प्ले कर सकें।
तो यहाँ पे आपने देख लिया दोनों XPS 10 और XPS 30 keyboard में। ये जो आपने sound सुना ये इंटरनल रिकॉर्ड किया हुआ sound नहीं है, क्योंकि मैंने इंटरनल रिकॉर्ड नहीं किया जानबूझ के कि आप लोगों को एक क्लियर sound का पता चले कि sound कैसा आता है, इसलिए एक्सटर्नल जो स्पीकर रहता है उसमें जो sound आ रहा है वही कैप्चर हुआ है फ़ोन में। जब आप रियल में प्ले करेंगे तो sound की क्वालिटी जो है थोड़ी बढ़ जाएगी। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो आप लोग लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें। जाने से पहले एक बात फिर से मैं आपको दोहराना चाहूँगा, यदि आप लोगों को BACK UP MIX करवाना हो, टोन मिक्स करवाना हो या फिर एस एफ एक्स ऐड करना हो ऐसे अपने BACK UP के अंदर, तो हमें निश्चय संपर्क करें। धन्यवाद।